Hello and welcome to Delhi Bytes. तो इस Video Lecture में हम लोग डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस 2022 के लिए, जो कि एप्लीकेबल होगा BHU और DU के लिए, सभी पेपर कोड्स के लिए, चाहे बात करें COQP04, COQP05, COQP06, COQP07, या फिर अगर लेमन लैंग्वेज में बात करें तो सोशल साइंस पेडागॉजी वाले बच्चे हो, चाहे लैंग्वेज वाले हो, साइंस वाले हो, चाहे मैथ्स वाले हो, ये Video Lecture सभी के लिए सेम होगा, क्योंकि जो Part A है जिसमें कि 25 क्वेश्चन है वो सभी पेडागॉजी का सेम है। तो चलिए हम लोग पहले डील करते हैं पहले 25 क्वेश्चन के ऊपर। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, यदि आप लोग दिल्ली यूनिवर्सिटी से रिलेटेड थोड़ा भी कंफ्यूजन है आप लोगों के माइंड में, तो आप लोग इस वाले प्लेलिस्ट पे विजिट करिए CUET DU B.Ed 2023, और ये वाला Video Lecture देखिए जो कि डिटेल कंप्लीट किया गया है, चाहे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो या फिर कुछ भी हो DU के रिगार्डिंग, जब हम लोग बात करते हैं B.Ed के कंटेक्स्ट में। साथ ही साथ यहाँ पे जो पेपर कोड्स को लेकर इशू है या फिर पेपर कोड के रिगार्डिंग आपको पेपर कोड के हिसाब से मेंबरशिप परचेस करना है, तो ये वाला डिटेल वीडियो देख लीजिए कि कैसे प्रिपरेशन क्लासेस चलती है Delhi Bytes पे DU B.Ed के कंटेक्स्ट में। सेम यहाँ पे बात करते हैं यदि BHU के लिए, तो वहाँ पे आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगा हमारे प्लेलिस्ट के अंदर CUET BHU B.Ed 2023, यहाँ पे भी आपको कंप्लीट मिल जाएगा डिटेल BHU B.Ed के रिगार्डिंग। यहाँ पे कोड PGQP74 लिखा हुआ है, लेकिन ये आपको अपडेटेड वीडियो आपको इस प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगा इस बार के पेपर कोड के अकॉर्डिंग, जो कि COQP04, 5, 6, 7 है। और साथ ही साथ मेंबरशिप से रिलेटेड Video Lecture भी मिल जाएगा इसी प्लेलिस्ट में, तो इसे कंप्लीट देख ले, सो that अगर आप मेंबरशिप लेना चाहते हैं तो इस वाले Video Lecture को ज़रूर देख ले, सो that ऐसा ना हो कि कल को आपको लगे कि प्लेटफॉर्म आपके साथ कोऑपरेशन नहीं कर रहा है, जस्ट because यहाँ पे सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस की हुई रहती है कि मेंबरशिप का क्या प्रोसीजर है, कैसे प्रोवाइड किया जाएगा, कब ऐड किया जाएगा ग्रुप में, कब चीज़ें प्रोवाइड की जाएगी, तो सभी डाउट्स को यहीं से सॉर्ट कर लीजिए, सो that cooperation दोनों साइड से बना रहे। तो चलिए हम लोग अब सॉल्व करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो फर्स्ट 25 है, जो कि Part A है, सभी पेडागॉजी के लिए एप्लीकेबल है BHU और DU के कंटेक्स्ट में। तो उसके लिए हम लोग सबसे पहले विजिट करेंगे Delhi Bytes की वेबसाइट पे। सिंपली गूगल पे सर्च करेंगे Delhi Bytes. जैसे ही Delhi Bytes सर्च करेंगे सबसे पहले Delhi Bytes की वेबसाइट ही ओपन हो जाएगी, Delhi Bytes dot in, या फिर गूगल पे डायरेक्टली Delhi Bytes सर्च करने पे आपको सबसे टॉप में Delhi Bytes ही दिखेगा। अब क्योंकि हमें 25 क्वेश्चन सॉल्व करना है तो उसके लिए लॉगिन करना पड़ेगा।
अगर आप रजिस्टर नहीं है तो खुद को रजिस्टर कर लीजिए। यहाँ पे मैं अपना डिटेल फिल कर दे रही हूँ सो that log in हो जाए। तो व्यू ऑल मॉक टेस्ट पे क्लिक करेंगे। अब जैसा कि मैंने कहा ये सभी कोर्स पे एप्लीकेबल है, तो डायरेक्टली मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व कराना स्टार्ट करती हूँ। आप Language Pedagogy में अगर आप हैं तो Language Pedagogy में इन हो सकते हैं, सोशल साइंस पेडागॉजी के हैं तो सोशल साइंस में इन हो सकते हैं, साइंस में है तो साइंस में, मैथ्स में है तो मैथ्स में, सभी में सेम क्वेश्चंस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होना चाहिए। अब क्योंकि मुझे सॉल्व करवाना है तो मैं Language Pedagogy का खोल लेती हूँ, बाकी सभी में मैं रिपीट कर रही हूँ बार बार। पहला जो Part A है 25 क्वेश्चन सभी पेडागॉजी में सेम होगा। तो यहाँ पे हम लोग एंटर होते हैं, Language Pedagogy का मैं सॉल्व कर रही हूँ। आप लोगों को पता है कि PYQ वेबसाइट पे फ्री है, तो यहाँ पे फ्री पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शन है इसे एग्री करते हुए आगे बढ़िए। यहाँ एग्री करने के लिए क्लिक का ऑप्शन है, देन नेक्स्ट। ये हमारा क्वेश्चंस खुल गया। ये 25 क्वेश्चन सभी के लिए सेम है। अब क्वेश्चन पे बात करते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि करेक्ट वर्ब चूज करिए जो यहाँ पे फिल हो सके। तो यहाँ क्या लिखा हुआ है, risk come from not dash what you are doing. तो कह रहा है कि रिस्क कम फ्रॉम नॉट, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, not knowing what you are doing. जिस चीज के बारे में पता नहीं होता वो काम करने में ही रिस्क होता है। नेक्स्ट मूव करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे क्या फिल करना है हमें, appropriate preposition. Her request for a transfer was turned down. Next यहाँ पे पूछ रहा है करेक्टली कौन सा स्पेल्ड है, यानी कि कौन सा ऐसा वर्ड है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे एक वर्ड का ही दो तीन तरह से स्पेलिंग दिया हुआ है, तो चूज करना है कि कौन करेक्ट है। तो किसकी स्पेलिंग करेक्ट है, इम्प्रॉम्प्टू। इसका क्या मतलब होता है कि कोई काम तुरंत करना, शीघ्र करना, जल्दी करना। तो स्पेलिंग क्या हो जाएगा, I M P R O M P T U. Next, next question fourth number है। यहाँ पे कह रहा है he said to me I don't believe you. इसका इनडायरेक्ट स्पीच क्या हो जाएगा कन्वर्ट करने पे, यहाँ पे हो जाएगा he told me that he didn't believe me. Next move करेंगे अगले क्वेश्चन पे। यहाँ पे अरेंज करने कह रहा है पी क्यू आर एस को एक सीक्वेंस में, जिससे कि एक एप्रोप्रिएट और मीनिंगफुल सेंटेंस बन जाए। तो कैसे बनेगा meaningful sentence? Poetry is spontaneous overflow of powerful feelings, emotions recollected in spontaneous. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आर पी एस क्यू। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन। यहाँ पे पूछ रहा है स्ट्रेंथ का एंटोनिम क्या होगा। स्ट्रेंथ का मतलब क्या होता है, एक तरीके से कहें तो ताकत या फिर हम लोगों का स्ट्रेंथ, जो हम लोग कहते हैं कि हमारा स्ट्रेंथ है ये, वीकनेस है ये, तो स्ट्रेंथ क्या हो जाता है? हमारी ताकत। तो एंटोनिम का मतलब क्या होता है? जस्ट उसका उल्टा। तो उसका उल्टा यहाँ पे क्या हो जाएगा? निर्बलता। निर्बलता यानी कि फ्रॉयल्टी। नाउ नेक्स्ट मूव करते हैं आगे। यहाँ पे कह रहा है कि करेक्ट सेंटेंस चूज करिए। यहाँ पे कौन सा ऐसा है जो कि करेक्ट सेंटेंस है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, had he not left we would have been forced to evict him. Next move करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे कह रहा है पैसिव वॉइस चूज करने के लिए इस सेंटेंस का करेक्ट पैसिव वॉइस क्या होगा? He may have eaten the cake, he may have eaten the cake, तो क्या हो जाएगा? The cake may have been eaten by him. Again next move करेंगे, यहाँ पे पूछ रहा है सिनोनिम। सिनोनिम यानी कि एक जैसे शब्द, मतलब एक हो लेकिन शब्द अलग हो। तो कैप्टिवेटिंग, कैप्टिवेटिंग का मतलब क्या होता है? बहुत ही ज्यादा लुभावने वाला अगर कोई चीज होता है तो उसे कैप्टिवेटिंग कहते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? फैसिनेटिंग, लुभावना कुछ लगता है हमें। तो नेक्स्ट टेन नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि जो स्पीच है, पार्ट्स ऑफ स्पीच अंडरलाइन किया गया है, वो क्या है? वर्ब है, एडवर्ब है, एडजेक्टिव है या नाउन है? तो वो क्या है? नाउन है। अब यहाँ पे हम लोगों ने दस क्वेश्चन देख लिया। अब आप लोगों को पता होगा कि जो पहला पार्ट है जिसमें पच्चीस क्वेश्चन है, अगर आप English चूज करते हैं तो पहला दस क्वेश्चन आपको English में विजिबल होगा। अगर आप Hindi चूज करते हैं तो आपको सिर्फ Hindi में विजिबल होगा। तो चलिए दोबारा से हम लोग क्वेश्चन नंबर वन पे आते हैं। अब Hindi में देखते हैं क्या है, और यहाँ पे कुछ ट्रांसलेशन नहीं होगा, ठीक है ना। यहाँ पे क्या है, निम्न में से कौन सा वर्ण व्यंजन नहीं है? व्यंजन नहीं है यानी कि क ख ग घ नहीं है, तो क्या हो जाएगा? ए। नाउ नेक्स्ट मूव करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे क्या कह रहा है कि कथन देखिए, कौन सा कथन जो है सही है। पहला कह रहा है वाक्य भाषा की ऐसी इकाई है जो किसी भाव या विचार को व्यक्त करता है। एकदम सही है। भाषा क्या है, वाक्य क्या है, भाषा को के विचार को व्यक्त करता है, भाव को व्यक्त करता है, करेक्ट है। दूसरा कह रहा है वाक्य के भेद तीन आधारों पर किए जाते हैं, रचना, शब्द, अर्थ के आधार पर। नहीं, वाक्य के भेद के रिगार्डिंग यहाँ पे जो लिखा है ये रॉन्ग है। तो आंसर क्या हो जाएगा, कथन एक सही है लेकिन दो गलत है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हम लोग मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे क्या लिख रहा है, एहलोक का विलोम क्या होगा? एहलोक का विलोम क्या होगा? प्रलोक। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है? तो कौन सा शुद्ध है? ज्योत्सना। सभी तो ज्योत्सना ही लिखा हुआ है, लेकिन करेक्ट कौन सा है? Of course option number D. अब यहाँ पे देखिए आप लोग सोच रहे होंगे पहले से टिक कैसे है आंसर, क्योंकि हम लोगों ने English में मार्क किया था ना, तो एग्जामिनर ने बहुत अच्छे से क्वेश्चन क्रिएट किया है, Hindi और English दोनों का आंसर सेम ही हो। क्वेश्चन का ट्रांसलेशन सेम नहीं है लेकिन आंसर सेम है, इसीलिए अभी क्योंकि हम लोगों ने English में बी टिक किया था, आप लोग देख सकते हैं English का बी टिक किया था ना, तो इसीलिए यहाँ पे बी पहले से टिक आया है और आंसर सेम है। ओके, नाउ नेक्स्ट मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कुल, कुल का समानार्थी क्या होता है? कुल, वंश हम लोग कहते हैं ना, तो आंसर क्या हो गया? वंश। नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन यहाँ कह रहा है जो आंखों के सामने हो का एक शब्द कौन सा होगा, यानी कि यहाँ पे एक सेंटेंस दिया है जो आंखों के सामने हो उसे क्या कह सकते हैं? प्रत्यक्ष कह सकते हैं। हमारे प्रत्यक्ष खड़ा है कोई व्यक्ति, यानी कि हमारे सामने खड़ा है, आंखों से हम लोग देख पा रहे हैं। नाउ नेक्स्ट मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। उंगलियों पर नचाना, इसका मतलब क्या हुआ? किसी को अपने वश में करके रखना। नेक्स्ट देखते हैं एट्थ नंबर का क्वेश्चन क्या है, शुद्ध वाक्य कौन है? बच्चों पर क्रोध मत करो। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, इनमें से तत्सम शब्द नहीं है। तत्सम शब्द क्या होते हैं? जो हूबहू Sanskrit में जैसे यूज किए जाते हैं वैसे ही Hindi में यूज किए जाए उसे तत्सम शब्द कहते हैं। तो कांस्य हो, निर्झर हो, बंदूक हो, ये तत्सम शब्द है। तो यहाँ क्या हो गया? खंडर। नेक्स्ट मूव करेंगे हम लोग टेन नंबर के क्वेश्चन में। यहाँ कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो विशेषण के मुख्य चार भेद होते हैं, ये गलत है। अब जैसे ही इलेवन नंबर में मूव करेंगे, चाहे Hindi में देखिए या English में देखिए, क्वेश्चन सेम है, तो हम लोग दोनों को पैरेलली लेकर चलेंगे। यहाँ पे पूछ रहा है कि न्यू चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, तो कौन हो जाएंगे? V Anantha Nageswara. Same question Hindi में है, मैं English को ही प्लेस करती हूँ, बाकी Hindi में ही बताते चलूंगी। नेक्स्ट मूव करते हैं इस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि ऐसी कौन सी फॉलोइंग कंपनीज है, नीचे बहुत सारे कंपनीज के नाम दिए गए हैं जो क्रिएट किया गया है recently seven new defence public sector undertaking companies के तौर पे, जो क्रिएट किया गया है रेस्ट्रिक्ट करने के लिए ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड। तो यहाँ कौन कौन से हो जाएंगे, इसका आंसर हो जाएगा बी, सी एंड डी, यानी कि ऑप्शंस में जो जो दिए हुए हैं आप लोग इसे एक बार देख लीजिएगा। B, C and D, same question आप Hindi में भी देख सकते हैं। नाउ मूव करते हैं नेक्स्ट।
यहाँ पे कह रहा है कि ऑटोबायोग्राफी कमला दास का है। तो इस कमला दास की जो ऑटोबायोग्राफी है, कमला दास के नाम से आप लोग बहुत परिचित होंगे। अगर नहीं है तो तुरंत इस वीडियो को देखते ही गूगल पे सर्च करिए कमला दास कौन है। तो उनकी जो ऑटोबायोग्राफी है जो उन्होंने खुद लिखी है उसका क्या नाम है? My story. Next move करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ऐसा कौन सा स्मॉल ऑर्गन है जो कि हमारा डेवलपमेंट हो, ग्रोथ हो या फिर सेक्सुअल डेवलपमेंट हार्मोन्स को कंट्रोल करता है, तो वो कौन सा है? हाइपोथैलेमस। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट वीमेन कौन है जो दो दो नोबेल प्राइज ली है? यहाँ पे जितने ऑप्शन है बिना किसी डाउट के मैरी क्यूरी हो जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आ गया हमारे लिए क्वेश्चन जो कि है रीजनिंग के, तो इसे हमें सॉल्व करना पड़ेगा, बट इसको हम लोग ऐसे भी डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं। देखिए हमसे पूछ क्या रहा है, पहले उस पर फोकस करिए। ग्रेट, कि ग्रेट किसमें है, कौन से सेंटेंस में है? फर्स्ट वाले में बी ग्रेट इंडियन कंट्री, इसके अलावा और किसी में ग्रेट है नहीं। अब हम लोग क्या करेंगे, इस टाइप के रीजनिंग को सॉल्व करने के लिए कंपैरिजन करेंगे। तो देखिए फर्स्ट और सेकंड वाले को कंपैरिजन करते हैं तो वी के अलावा कुछ भी कॉमन नहीं है, वी, तो इसमें ऑफ कोर्स कोड में भी कुछ ऐसा कॉमन होगा वी, जो कि वी को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। तो कौन सा है ऐसा? का। का का मतलब क्या हो गया? वी। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है वो कभी आंसर नहीं होगा because ये वी को रिप्रेजेंट कर रहा है। नाउ इंडिया, इंडियन किसमें किसमें है? इंडियन देखा जाए तो यहाँ पे, अ, थर्ड नंबर में है इंडिया, या फिर इंडियन का स्कोर, यहाँ पे इंडियन ही होगा, एन होगा। ओके, नाउ इन दोनों को कंपैरिजन करेंगे तो इंडियन सेम है, तो इन दोनों में कोड भी सेम होगा। तो कौन सा कोड सेम है यहाँ पे देखा जाए तो जा, जे ए जा, जा जो है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? इंडियन को। तो यानी कि सी ऑप्शन भी आंसर नहीं होगा, बी और सी कट गया ना। अब दो ऐसे कौन से सेंटेंस है जिसमें कंट्री है, पहला और चौथा, इन दोनों को कंपैरिजन करेंगे तो एक वर्ड सेम मिलेगा हमें जो कि है यूओ। यूओ यानी कि क्या, कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यूओ भी हमारा आंसर नहीं होगा। तो हमारा आंसर क्या होगा, ग्रेट का कोड क्या हो गया, हु, एच यू हु, तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट हम लोग मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि ए एट द रेट बी लिख रहे हैं तो उसका मतलब है ए जो है माँ है बी की, बी हैशटैग बी लिख रहे हैं तो ए फादर हो रहा है बी का, ए रुपी बी लिख रहे हैं तो उसका मतलब है ए जो है बेटा है बी का। तो यहाँ पे पूछ रहा है हमसे कि एक्स कैसे रिलेटेड होगा जेड में अगर ऐसा इक्वेशन दिया हुआ है। तो देखिए रुपी का मतलब क्या है, पहला वाला जो है बेटा है, तो एक्स जो है किसका बेटा हो गया वाई का, और वाई जो है किसका बेटा हो गया जेड का। तो यहाँ पे एक्स और जेड के बीच में क्या रिलेशन होगा, जेड जो है दादाजी होंगे या दादी जी होगी एक्स की, क्योंकि यहाँ पे जेंडर क्लियर जेड का नहीं हो रहा है। चलिए इसे मैं दूसरे तरीके से आपको बताती हूँ। फॉर एग्जाम्पल वहां पे क्या लिखा था, X rupee Y rupee Z, और इसका मतलब क्या था, पहला वाला जो है दूसरे का बेटा है, तो एक्स जो है बेटा है यानी कि प्लस का साइन लगा देते हैं हम लोग मेल को रिप्रेजेंट करने के लिए, किसका, वाई का, और वाई जो है बेटा है जेड का। तो यहाँ पे क्या हो गया, एक्स और जेड के बीच में क्या रिलेशन हो गया, इनका जेंडर क्लियर नहीं है बट इसका तो क्लियर है ना, तो ये क्या हो गया, ग्रैंड सन हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या आंसर कर देंगे, एक्स जो है ग्रैंड सन है जेड का। नेक्स्ट मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है वो कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जो रिलीज करता है, तो ये क्या हो जाएगा, option number B. Next move करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे देखिए पूरा डिटेल दिया हुआ है, इस क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे, आप लोग क्वेश्चन को एक बार रीड कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि टी से लेके जेड तक, टी हो यू भी डब्ल्यू एक्स वाई और जेड, ठीक है। यहाँ पे ऐसे स्टूडेंट्स के नाम है एक तरीके से मान लीजिए, और कह रहा है कि ये लोग परफॉर्मेंस करेंगे, कोई भी ऐसा नहीं है जो एक परफॉर्मेंस को दो बार करे, यानी कि एक व्यक्ति एक ही बार परफॉर्मेंस कर रहा है, यानी कि हर एक व्यक्ति सोलो काम करने वाला है, सोलो डांस हो, सोलो सिंगिंग हो, सोलो शायरी हो, यानी कि कोई भी एक दूसरे के साथ नहीं है, सब अलग-अलग टाइम लेंगे, अलग-अलग स्टेज पे नंबर्स में जाएंगे। अब हमसे क्या पूछ रहा है कि बताने के लिए ये जो परफॉर्मेंस होगा उसमें वाई का कौन सा नंबर होगा, वाई कौन से नंबर पे परफॉर्म करेगा। तो यहाँ पे हम लोग अरेंज कर लेते हैं। सबसे पहले जो जो है स्टूडेंट्स यहाँ पे टी है, यू है, भी है, डब्ल्यू है, एक्स है, वाई है एंड जेड है। अब यहाँ पे जब हम लोगों ने इसे प्लेस कर दिया, अब जो इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं उसके अकॉर्डिंग हम लोग फिल करेंगे। कह रहा है कि एक्स जो है ना वो फर्स्ट और सेकंड तो नहीं जा रहा है, ये क्लियर है। फिर क्या कह रहा है, जो डब्ल्यू है वो कब परफॉर्म करेगा, जब तक एक्स परफॉर्म नहीं करेगा तब तक डब्ल्यू नहीं करेगा। तो इसे हम लोग कहीं साइड में रख लेते हैं, एक्स के बाद ही डब्ल्यू जाएगा। यहाँ पे फिर क्या कह रहा है, ना तो टी और ना तो वाई सेवन पे परफॉर्म कर रहा है, तो यहाँ पे हम लोग वाई में भी लिख देते हैं कि ये सेवन पे नहीं परफॉर्म करेगा और ना ही टी सेवेंथ पोजीशन पे परफॉर्म करेगा। इसके बाद क्या है, इधर वाई और Z must perform immediately after W, यानी कि डब्ल्यू के जस्ट बाद या तो वाई या तो जेड का ही परफॉर्मेंस होना चाहिए।
ये भी इंस्ट्रक्शन हमने लिख लिया। यहाँ पे कह रहा है वी जो है वो इमीडिएटली परफॉर्म करेगा किसके बाद, या तो इमीडिएटली पहले या तो इमीडिएटली बाद में परफॉर्म करेगा किसके, यू के। तो हम लोग इसे भी कहीं साइड में लिख लेते हैं कि या तो यू के पहले लगाओ वी का परफॉर्मेंस या तो यू के बाद लगाओ, ठीक है। तो दोनों ही कंडीशंस हमने लिख लिए। अब देखिए हुआ क्या, जितने इंस्ट्रक्शंस दिए थे अब हमें बार बार रीड करने की जरूरत नहीं, क्योंकि हमने उसका जिस्ट निकाल कर यहाँ पर लिख लिया। अब देखिए एक और लाइन यहाँ पे लिखा है, लेकिन यू का जो परफॉर्मेंस है वो थर्ड में होगा, इस बात की क्लैरिटी दे दी गई है। अब यहाँ पे देखिए, अब इसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करेंगे, रिलेशन स्टेब्लिश करेंगे। यू यदि थर्ड में परफॉर्म कर रहा है तो देखिए इस वाले को हम लोग यूज यदि करें, यू के पहले भी होगा या बाद में भी होगा, तो ऑफकोर्स या तो सेकेंड नंबर पे भी जाएगा या तो फोर्थ नंबर पे भी जाएगा। ओके, अब यहाँ पे देखिए ये जो एक्स है, डब्ल्यू है और वाई या जेड है, ये एक सीक्वेंस में जाएंगे। यहाँ पे क्लियर किया गया है कि वाई सेवेंथ पे नहीं जाएगा, तो हम लोग एक कंडीशन ले लेते हैं कि वाई मान लेते हैं सिक्स्थ पे जा रहा है तो ये फिफ्थ हो जाएगा और ये फोर्थ हो जाएगा। एक कंडीशन है ये, ठीक है। एक कंडीशन में हम लोग यहाँ पे एक्स को फोर्थ पे भेज रहे हैं, डब्ल्यू को फिफ्थ पे भेज रहे हैं और वाई को सिक्स्थ पे भेज रहे हैं। आप ध्यान दीजिएगा ये जो भी है ये भी फोर्थ पे ऑफ कोर्स और एक्स भी फोर्थ पे, लेकिन ये सेकंड पे तो जा सकता है ना। अभी हम लोग लिख रहे हैं कि कहाँ कहाँ बैठाया जा सकता है। अब मान लेते हैं यहाँ पे वाई ना बैठ के जेड बैठा हो, वाई के लिए ना लिखा है कि ये सेवेंथ पोजीशन पे नहीं आएगा, जेड के लिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो एक वो भी हम लोग लेकर चलेंगे पॉसिबिलिटी सेवन, सिक्स और फाइव। तो उस कंडीशन में एक्स फिफ्थ पे बैठेगा, डब्ल्यू जो है सिक्स्थ पे बैठेगा और जेड जो है सेवेंथ पे बैठेगा। अब देखिए इसके अलावा हमारे पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। अब हम लोग ऑप्शंस में देखते हैं वाई के रिगार्डिंग पूछ रहा है तो वाई कहाँ परफॉर्म कर सकता है। तो सबसे पहले वाई के लिए हमारे पास क्या क्या इंफॉर्मेशन आया, या तो सेवेंथ या तो सिक्स्थ, ठीक है। तो सेवेंथ पे वाई तो ऐसे भी नहीं बैठेगा, ये तो हमें पता है, तो ये कट हो गया। नाउ यहाँ पे हमारा क्या है, सिक्स पोजीशन है। बाकी फोर्थ पे तो पॉसिबल ही नहीं है बैठे, बिकॉज फोर्थ पे अगर हम लोग वाई को बैठाते हैं तो वाई से जस्ट पहले थर्ड पे डब्लू होना चाहिए, जो कि थर्ड का पोजीशन फिक्स है, तो ये फोर्थ तो होगा नहीं किसी भी कीमत पे। फिफ्थ भी पॉसिबल नहीं है, अगेन वही चीज होगी, अगर हम लोग फिफ्थ पे वाई को बैठाते हैं तो फोर्थ पे डब्लू और थर्ड पे एक्स होना चाहिए, जबकि थर्ड की पोजीशन फिक्स की गई है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, सिक्स्थ। तो हम लोग यहाँ पे टिक कर लेते हैं इरेज करने के बाद सिक्स्थ।
इस क्वेश्चन में कह रहा है सेवन कंट्रीज है A B C D E F G और तीन फ्लाइट है एक्स वाई और जेड ठीक है? अब यहाँ पे हमसे पूछा जा रहा है कि बताओ कि ऐसी कौन सी सिटी है जो कि मोस्ट अदर सिटीज से कनेक्टेड है। तो देखिए, ये जो ए के बारे में देखते हैं, ए किससे किससे कनेक्टेड है? बी से सिर्फ कनेक्टेड है, ठीक है, इसके अलावा किसी से कनेक्टेड नहीं है। नाउ सी किससे किससे कनेक्टेड है? सी बी से कनेक्टेड है और डी से कनेक्टेड है, यानी कि दो से। अब हम लोग बी की बात करते हैं तो B A C and D तीन सिटीज से कनेक्टेड है और ई एफ जी जो है वो किसी से कनेक्टेड नहीं है, ये अलग है। तो सबसे ज्यादा से कौन कनेक्टेड हो गया? बी। नेक्स्ट मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे लिखा है ऑक्शन। ऑक्शन एक वर्ड है, बताना है कि इसमें कितने वर्ड्स बनाए जा सकते हैं, कब जब वॉवेल्स एक साथ आए। तो देखिए इस क्वेश्चन में बेसिकली क्या कह रहा है, जितने वॉवेल्स हैं तो कितने वॉवेल्स हैं हम लोग एक जगह लिख लेते हैं। वॉवेल्स हैं टोटल ए यू आई ओ, यानी कि चार हैं। अगर देखा जाए तो यहाँ पे हमें क्या निकालना है, परमुटेशन कॉम्बिनेशन सॉल्व करना है। तो अगर हम लोग इन चारों को इधर उधर स्वाइप करेंगे तो फोर फैक्टोरियल हो जाएगा। फोर फैक्टोरियल यानी कि four into three into two into one, तो टोटल कितना हो गया, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर। सिर्फ ए यू आई ओ को स्वाइप कर सकते हैं चौबीस तरीके से, यानी कि ट्वेंटी फोर वेज। इसके अलावा कौन कौन से लेटर्स बच गए हैं हमारे पास, सी है, देन टी है, देन एन है। इसके अलावा कोई वर्ड छूट रहा है हमारा? नहीं छूट रहा। तो देखिए सी टी एन है, तो इसके साथ वॉवेल्स तो है ना, वॉवेल्स एक दूसरे से साथ नहीं छोड़ेंगे लेकिन रहेंगे ना इस वर्ड्स के साथ। तो हम लोग क्या करते हैं, ए यू आई ओ को वन लेटर काउंट करते हैं। तो यहाँ पे टोटल कितने, फोर लेटर हो गए। तो इसका क्या कॉम्बिनेशन हो जाएगा, अगेन फोर फैक्टोरियल, यानी कि सेम प्रोसेस है ट्वेंटी फोर वेज। तो ऑप्शन से टोटल कितने बन सकते हैं, ट्वेंटी फोर इंटू ट्वेंटी फोर करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, फाइव सेवेंटी सिक्स, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो हम लोग ऑप्शन नंबर डी पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट मूव करेंगे अगली क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे कह रहा है क्यूब का जो सरफेस एरिया इतना है तो वॉल्यूम कितना होगा। अगेन इस क्वेश्चन को भी हम लोग सॉल्व करेंगे। तो देखिए सरफेस एरिया, सरफेस एरिया का फॉर्मूला सबसे पहले क्या होता है, सिक्स इंटू साइड का स्क्वायर। सरफेस एरिया हमारा seven three one seven three four दिया हुआ है, सिक्स यानी और साइड का स्क्वायर, तो सिक्स से इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, डिवाइड। वन सेवन थ्री फोर को सिक्स से डिवाइड करेंगे और साइड स्क्वायर कितना आ जाएगा डिवाइड करके हमारे पास, तो टू एट नाइन आ जाएगा इक्वल टू साइड स्क्वायर। तो स्क्वायर हटता है तो रूट चढ़ता है, two eighty nine equal to S.
बाकी क्लासेस में आपको सभी टीचर्स जो भी मैथ्स पढ़ाते हैं, मैं पढ़ाऊँ या निकिता मैम पढ़ाए या फिर विवेक सर पढ़ाएं, कोई भी पढ़ाएं, आप लोगों को कहते हैं कि कम से कम 20 तक का याद रखने के लिए स्क्वायर रूट अगर याद रहेगा तो डायरेक्टली यहाँ पे हम लोग 17 सेंटीमीटर कर देंगे कि हमारा जो साइट है 17 सेंटीमीटर है। हमसे पूछ क्या रहा है क्यूब का वॉल्यूम क्या हो जाएगा फॉर्मूला, साइड क्यूब वॉल्यूम निकालने के लिए, तो 17 पे क्यूब कितना आ जाएगा 4913 सेंटीमीटर क्यूब। कहाँ है 4913, ये रहा ऑप्शन नंबर बी। तो आंसर हो जाएगा option number B, 4913 centimetre square. Next move करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में देखिए x बाई वाई की वैल्यू दी हुई है, हमसे कह रहा है कि x square plus y square by x square minus y square क्या होता है बताएं। इसे भी हम लोग सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए x by y equal to one by three दिया है, इसमें कोई छेड़खानी हम लोग नहीं करेंगे। आगे देखते हैं x square plus y square by x square minus y square दिया है, दोनों ही न्यूमनेटर ड्यूमिनेटर दोनों को वाई स्क्वायर से डिवाइड कर देते हैं, तो क्या हो जाएगा x square plus y square by y square, यहाँ पे भी x square minus y square by y square, divide करेंगे x square by y square बच जाएगा, प्लस यहाँ पे y square by y square one हो जाएगा। अगेन यहाँ नीचे क्या हो जाएगा x square minus y square by y square है तो x square by y square और इधर माइनस होके वन बच जाएगा बिकॉज वो कट जाएगा। अब यहाँ पे देखिए x बाई वाई की वैल्यू हमें पता है तो पुट कर दीजिए वन बाई थ्री का square plus one, one by three का स्क्वायर माइनस वन। अब इसे सॉल्व करते हैं हम लोग आगे, तो यहाँ पे हमारे पास हो गया वन बाई थ्री यानी कि one by nine plus one, one by nine minus one. अब इसे सॉल्व आप लोग खुद से करिएगा, सॉल्व करके आंसर हमारा क्या आ जाएगा माइनस फाइव बाई फोर। तो आंसर क्या है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि minus five by four. Next हम लोग मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पे कह रहा है कि चार सौ पचास रुपए जो अमाउंट है, आई रिपीट चार सौ पचास रुपए अमाउंट यानी कि प्रिंसिपल हो जाएगा, इक्यासी रुपया इंटरेस्ट आ रहा है, यानी कि ऐसा ही हमारा क्या हो गया इक्यासी, और रेट दिया हुआ है 4.5%। ये तो बहुत इजी है, ये आप लोग खुद से सॉल्व करिएगा। यहाँ पे सिंपली क्या करना है, हमें एसआई का फॉर्मूला यूज करना है, यानी कि SI equal to P into R into T by hundred. चलिए मैं कर देती हूँ, वरना आप लोग फिर कहेंगे कि इसका आंसर ये आ रहा है, ये आ रहा है। इस क्वेश्चन में सिंपली एसआई, जैसा कि मैंने कहा, P into R into T by hundred का फॉर्मूला यूज करेंगे। एसआई दिया हुआ है 81 इक्वल टू यहाँ पे P दिया हुआ है 450 और R दिया हुआ है 4.5 यानी कि 45 बाई 10 लिख सकते हैं। T हमें पता नहीं है, यही निकालना है और 100 पहले से नीचे है। अब इसे प्रॉपर सॉल्व करना है तो T इक्वल टू क्या हो जाएगा 81 into hundred by forty five into forty five।
यहाँ पे अगर देखा जाए तो नाइन फाइव जा क्या होता है, फोर्टी फाइव और नाइन नाइन जा एटी वन, फाइव ट्वेंटी जा हंड्रेड और फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, नाइन और नाइन भी कट गया, यानी कि टी इक्वल टू क्या आ गया, फोर ईयर्स। हमारे पास ऑप्शन में है क्या four years, option number A correct. तो हम लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे फोर इयर्स पे और नेक्स्ट की ओर मूव करेंगे। ये इस Video Lecture का आखिरी क्वेश्चन है, इसे भी हम लोग सॉल्व ही करेंगे because यहाँ पे भी सॉल्व करना पड़ेगा। देखिए ये क्वेश्चन बहुत इजी होता है, सेवन कंजिक्यूटिव है, कंजिक्यूटिव का मतलब क्या हो गया, लगातार। तो x है, x प्लस वन है, x प्लस टू है, x प्लस थ्री है, x प्लस फोर है। नंबर्स में बढ़ाते जा रही हूँ क्योंकि मुझे पहला पता नहीं है, ठीक है। तो x के कंटेक्स्ट में ले रहे हैं छः, तो ये क्या हो गया, सात कंजिक्यूटिव नंबर है। इन सभी का एवरेज कह रहा है, एवरेज कितना है, तो एवरेज हम लोग लेकर चलेंगे, जो फॉर्मूला होता है सभी नंबर्स का ऐड बाई कितने नंबर है, तो सात नंबर है। एवरेज हमें दिया हुआ है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी इंटू सेवन हो जाएगा अगले ही लाइन में, ऊपर ऐड करेंगे तो सेवन नंबर्स है तो ऑफकोर्स सेवन एक्स तो होगा ही, प्लस ऐड करके कितना आएगा, ट्वेंटी वन आ जाएगा। इधर हम लोगों के पास वन फोर्टी हो गया, seven x plus twenty one, तो वन फोर्टी इधर प्लस है तो इधर माइनस हो जाएगा और सेवन एक्स है इधर माइनस करेंगे वन फोर्टी में से ट्वेंटी वन तो one hundred nineteen equal to seven x, x को अकेला करेंगे तो one nineteen by seven cut करके कितना आ जाएगा, सेवनटीन आ जाएगा। तो x यानी कि जो हमारा पहला नंबर है वो सेवन हो गया, सॉरी सेवनटीन हो गया। तो ऑफकोर्स दूसरा एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, क्योंकि ये कंजिक्यूटिव था ट्वेंटी थ्री तक। अब हमसे क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट जो नंबर है उसका सम कितना होगा, तो स्मॉलेस्ट सत्रह है और लार्जेस्ट कितना है ट्वेंटी थ्री, ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा फोर्टी। तो हमारा आंसर क्या हो गया यहाँ पे फोर्टी, फोर्टी पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे 25 क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए Part A के, जो सभी पेडागॉजीज के लिए एप्लीकेबल है। This was it for this video lecture. साथ ही साथ आप लोग विजिट करिए हमारे Telegram ग्रुप पे, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा, जिसका नाम है Teacher Education Resource। इस Telegram ग्रुप के जरिए आप लोग जो भी वेबिनार वगैरह होता है Delhi Bytes का, उससे अपडेटेड रह सकते हैं, because जो भी लिंक्स वगैरह है ज्वाइन करने के लिए वो इसी Telegram ग्रुप में भेजा जाता है। साथ ही साथ कोई भी रिसोर्स मटेरियल हो उससे भी आप लोग अपडेटेड रह सकते हैं उस Telegram ग्रुप के जरिए। वेबिनार तो होते ही हैं, उसके अलावा सेमिनार्स भी होते हैं, उसका भी अपडेट आपको उसी Telegram ग्रुप में देखने को मिलेगा। एंड।
बाकी आप लोगों को कोई भी डाउट हो आप लोग डायरेक्टली मुझसे Instagram पे जुड़िए, मेरी आईडी की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी होगी, या फिर सिंपली सर्च करिए Delhi Bytes अंडरस्कोर नुपुर, मैं इंस्टा पे मिल जाऊंगी और अपने डाउट्स को मेरे साथ क्लियर करिए। And also follow and connect with us through these social media sites. Links are given in the description box. Stay tuned, stay updated and don't forget to follow your dreams and do comment your views in the comment section. Thank you.